Samsung M12 mobile app lock setting. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर हम बात करेंगे ऐप लॉक के बारे में, ठीक है। आप जो है कैसे ऐप लॉक सेट कर सकते हैं अपने डिवाइस में। अगर दोस्तों आपको अपने मोबाइल पे, ठीक है, ऐप लॉक सेट करना है, किसी भी ऐप को लॉक करना है, तो इस वीडियो को जो है अंत तक ज़रूर देखिएगा। जो भी मैं आपको यहाँ पे प्रोसेस बताने वाला हूँ उसी को फॉलो करना है और उसके बाद ही दोस्तों आप जो है ऐप लॉक सेट कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको उसका लिंक मिल जाएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आपको जो है, ठीक है, अपने मोबाइल पे ऐप लॉक सेट करना है तो सबसे पहले आपको एक ऐप लॉक चाहिए होगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे सैमसंग के जो डिवाइस होते हैं उसमें बेसिकली ऐप लॉक आपको बाय डिफ़ॉल्ट नहीं मिलेगा। मैंने पूरा सेटिंग जो है सर्च कर लिया है ऑलरेडी, ठीक है, और सेटिंग मुझे नहीं मिला है। तो आपको इस तरीके का कोई ऐप लॉक इंस्टॉल करना है अपने प्ले स्टोर से। उसके बाद सबसे पहले आपको कहेगा मास्टर पिन क्रिएट करें और टिक में क्लिक करके डबल कंफर्मेशन आपको कर देना है। एंड यहाँ पे अगर आप फिंगरप्रिंट यूज़ करना चाहते हैं ब्लॉक में तो फिंगरप्रिंट को येस करें, अगर नो तो नो पर क्लिक करें। उसके बाद दोस्तों ऐप लॉक को कैसे सेट करना है, तो दोस्तों ऐप लॉक जो है यहाँ पर अप्लाई करने के लिए आपको प्लस बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद जो भी ऐप को जो है लॉक करना है उस ऐप को सेलेक्ट करें, प्लस में क्लिक करें और आपको ये जो ऑप्शन है लॉक का उसको क्लिक कर देना है और डोंट शो करके ओके कर देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लगभग ऐप लॉक लग चुका है, तो एक बार ट्राई करके देखते हैं। तो ऐप लॉक दोस्तों लग चुका है, ठीक है, ऐप लॉक लग चुका है और अभी यहाँ पे आप अपने मास्टर पिन के मदद से इस ऐप को ओपन कर सकते हैं। तो ये हो गया दोस्तों ऑन, ठीक है, एप्लीकेशन। तो अगर दोस्तों आपको ऐप में ऐप लॉक लगाना है आपके सैमसंग के डिवाइस में, तो आप सिंपली इस सेटिंग, इस प्रोसेस, इस मेथड को अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही आसान है, ठीक है। जो भी एप्लीकेशन को लॉक करना चाहते हैं आप इसको फॉलो कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और दोस्तों एक ही एक बार मैं यहाँ पे आपको बता देना चाहता हूँ, ठीक है, इसका जो परमिशंस होते हैं ऐप लॉक का परमिशंस, तो ऐप लॉक परमिशन दोस्तों आप इनेबल करना ना भूलें, ठीक है।
ऐप लॉक परमिशन दोस्तों यहाँ पे सारे के सारे इनेबल होना चाहिए, तभी ये दोस्तों काम करेगा अच्छे से, वरना दोस्तों आपका ऐप लॉक सेट नहीं होगा। ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान पे रखिए, सारे ऐप लॉक को यहाँ पे सेट करें एंड then आपका ऐप लॉक अप्लाई हो जाएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.